हेलो दोस्तों, आप सभी का RB CLASSES में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बड़ा ही यूनिक टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, जो अक्सर करके हमारे स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है। तो दोस्तों 14 मार्च 2023 को हर साल की तरह इस साल भी इंटरनेशनल Pi Day मनाया गया। दोस्तों, जो पाई का वार्षिक उत्सव हमारा होता है 14 मार्च को, जो कि हमारा यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका की सभा ने पाई दिवस की मान्यता का समर्थन किया, तभी से जो है हमारा 14 मार्च को पाई दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, इसके बारे में आज हम जो है चर्चा करते हैं पाई के बारे में। तो पाई के बारे में जानने से पहले एक साइंटिस्ट हैं, गैलीलियो गैलीली। इन्होंने बोला, मैथ्स वह भाषा है जिसमें यूनिवर्स लिखा गया है। मैथ्स वह भाषा है जिसमें यूनिवर्स लिखा गया है। तो आते हैं दोस्तों, समझते हैं हम लोग। क्या आप पाई के बारे में जानते हैं? यदि आप अभी भी पढ़ रहे हैं तो ज़रूर जानते होंगे, और यदि आप अब किसी व्यवसाय में हैं तो आपने कक्षा नाइन्थ में, टेंथ में ज़रूर पढ़ा होगा। पाई, जिसका मान लगभग ट्वेंटी टू अपॉन सेवन या थ्री पॉइंट वन फोर लिखा जाता था। नहीं याद आ रहा? कोई बात नहीं। अपने आसपास पड़ी किसी भी गोलाकार वस्तु को हाथ में लें। अब किसी स्केल से इसकी परिधि मीन्स चारों ओर की बाउंड्री पर जो सबसे बड़ी लंबाई आ रही है उसे लिख लें। यह वृत्त या सर्कल का डायामीटर है। अब एक धागा लें और उसे परिधि के चारों ओर लगाकर इसका मान भी लिख लें। यदि आप परिधि के व्यास को, यदि आप परिधि को व्यास से, जिसे हम डायामीटर बोलते हैं, अगर डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर ट्वेंटी टू बाई सेवन या थ्री पॉइंट वन फोर उत्तर प्राप्त होगा। यही पाई है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा पाई का मान, हम पाई अगर निकालना चाहते हैं तो पाई बराबर होता है सरकमफेरेंस अपॉन डायामीटर, जैसे हम डिवाइड देने पे हमारी वैल्यू आती है थ्री पॉइंट वन फोर वन। तो दोस्तों, मुझे कैसे पता चला आपके हाथ की गोलाकार वस्तु में यह मान आएगा? इसलिए क्योंकि यदि आप इस यूनिवर्स की किसी भी गोलाकार वस्तु के साथ यह प्रोसेस रिपीट करोगे तो भी आंसर यही आएगा। यही मैथ्स का कमाल है। मैथ्स का कमाल के साथ साथ यही पाई की पहचान है कि पाई की वैल्यू कभी भी नहीं बदलती।
तो अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस जो दोस्तों हमारा मनाया जाता है, आज की डेट मार्च चौदह खास डेट है, क्योंकि यदि मैं एक डॉट के साथ इसे नंबर में लिखूं तो 3.14 मार्च वर्ष का तीसरा महीना इसलिए थ्री है, प्राप्त होता है, जो पाई के मान से शुरू के अक्षर हैं। अमेरिका के कैलिफोर्निया में सिलिकॉन वैली के नज़दीक शहर सैन फ्रांसिस्को में स्थित है एक्सप्लोरेटेरियम, अर्थात मैथ्स और साइंस का म्यूजियम। अगर आपको मैथ और साइंस का म्यूजियम की चर्चा करनी हो तो सिलिकॉन वैली के नज़दीक शहर सैन फ्रांसिस्को में स्थित है। यहीं पर सबसे पहले 1988 में ओसेर लाइफ लॉन्ग लर्निंग के डायरेक्टर लैरी शॉ ने पहला पाई दिवस मनाया था। इस दिन पाई परेड, जिसमें लोग गोलाकार में परेड करते हैं, pie cooking, eating and throwing, खाने वाली pie contest and pie recitation contest इत्यादि का आयोजन किया गया। पाई रेसिटेशन कॉन्टेस्ट में तो कुछ लोगों ने पाई के मान को 2000 डिजिट तक याद कर सुनाया। पाई एक इरेशनल, पाई एक इरेशनल ध्यान से या अपरिमेय संख्या है, अर्थात इसमें डेसिमल के बाद अनंत अंक बिना किसी ऑर्डर के आते हैं। गूगल की एक जापानी एम्प्लॉय एमा हारुका ने जून 2022 में पाई की डेसिमल में 100 ट्रिलियन डिजिट डिजिट तक की वैल्यू निकाल कर खुद के ही तीन साल के पहले बनाए गए रिकॉर्ड, जिसमें पाई की वैल्यू 31.4 डिम्पल पॉइंट्स तक निकाली थी, तोड़ दिया। खैर, ये सब आपको जान के क्या फ़ायदा मिलेगा? कई फ़ायदे हैं। यदि आप पाई में रुचि लेते हैं तो मैथ्स की ज्योमेट्री, मेंसुरेशन जैसे टॉपिक में महारत हासिल कर सकते हैं, जिसके प्रश्न कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। यह टॉपिकों दूसरों को पढ़ा सकते हैं। इसके अलावा यूनिवर्स का यह इम्पोर्टेंट कंसेप्ट हमें प्रैक्टिस एंड प्रिपरेशन के महत्व को याद दिलाता है। पाई से प्रेरित कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के तरीके। निरंतर प्रैक्टिस, हमें निरंतर प्रैक्टिस करनी चाहिए। जिस तरह पाई में अनंत संख्या में दशमलव स्थान होते हैं, वैसे ही हमारे स्किल्स और नॉलेज में सुधार की गुंजाइश हमेशा रहती है। चाहे हम किसी प्रतियोगिता के लिए तैयारी कर रहे हों या करियर बनाने के लिए, हमें निरंतर अभ्यास करने और अपनी क्षमताओं को निखारने की आवश्यकता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चाहे गणित के प्रश्न पूछे जाएं या नहीं, प्रैक्टिस सफलता की कुंजी है।
नेक्स्ट दोस्तों, ग्रोथ माइंडसेट। ग्रोथ माइंडसेट में मतलब जैसे पाई की वैल्यू बढ़ती ही जाती है, कभी ख़त्म नहीं होती। समर्पण और कड़ी मेहनत से हमारी क्षमताओं और बुद्धि का विकास हमेशा किया जा सकता है। जब हम इस माइंडसेट को अपनाते हैं तो हम चुनौतियों को बाधाओं के बजाय विकास के अवसरों के रूप में देखने की अधिक संभावना रखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, मोटिवेशन। हमें पाई से क्या मोटिवेशन मिलता है तो देखते हैं दोस्तों हम लोग। Pi Day जैसे दिन सेलिब्रेट करना हमें अपने लक्ष्यों का पीछा करने, बाधाओं को दूर करने के लिए प्रेरित करता है। Pi Day मोटिवेशन और दृढ़ संकल्प की शक्ति को याद दिलाता है। पाई से बड़े लक्ष्यों को छोटे हिस्सों में तोड़ना। जिस प्रकार हम ज़रूरत के अनुसार पाई की वैल्यू को दो, तीन, चार, पाँच सैकड़ों अंकों में उपयोग कर सकते हैं, उसी प्रकार सफल होने का एक तरीका विशिष्ट और प्राप्त करने योग्य लक्ष्य निर्धारित करना है। बड़े लक्ष्यों को छोटे अधिक प्रबंधनीय लक्ष्यों में तोड़कर हमें रास्ते में प्रगति और उपलब्धि की भावना महसूस कर सकते हैं। अंत में पुनः पाई दिवस की शुभकामनाएँ, बधाई, धन्यवाद दोस्तों।